नमस्कार दोस्तों आज हम इस विडियो में वीवो वी 23 प्रो 5G वर्सस वन प्लस 10T 5G का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो वी 23 प्रो 5G में 6.28 इंच जबकी 10T 5G में 6.42 इंच की लेंथ मिलती है विद्थ की बात करें तो वी 23 प्रो 5G में 2.88 इंच जबकी 10T 5G में 2.97 इंच की विद्थ मिलती है बात करें थिकनेस की तो वी 23 प्रो 5G में 0.29 इंच जबकी 10T 5G में 0.35 इंच की थिकनेस मिलती है जोकी वी 23 प्रो 5G से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो, V23 Pro 5G में 171 ग्राम्स जबकि 10T 5G में 203.5 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो की V23 Pro 5G से ज्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कमपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो, V23 Pro 5G में AMOLED जबकि 10T 5G में Fluid AMOLED की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो V23 Pro 5G में 19.8 रेशियो नौ जबकि 10T 5G में 20.1 रेशियो नौ मिलता है Display Size की बात करे तो, V23 Pro 5G में 6.56 inches जबकि 10T 5G में 6.7 inches मिलती है Display Resolution, V23 Pro 5G में 1080 by 2376 और 10T 5G में 1080 by 2412 मिलता है Green to Body Ratio, V23 Pro 5G में 89.04 प्रतिशत जबकि 10T 5G में 88.18 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो, V23 Pro 5G में 398 प्रति इंच जबकि 10T 5G में 394 प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं Display के अन्य Features यानि विशेशताएं की जो की Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पतंदीदा Features Camera की दोस्तों, सबसे पहले बात करें Man Camera की तो, V23 Pro 5G में 3 Camera देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera और आखिर में Macro Camera देखने को मिलता है और 10T 5G की बात करें तो इसमें भी हमें 3 Camera देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera और आखिर में Macro Camera देखने को मिलता है बात करें Video Camera की तो, V23 Pro 5G में 8 Different Type के Features मिल जाते हैं और 55G की बात करें तो उसमें 9 different type के features मिल जाते हैं, अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो, V23 Pro 5G में dual camera देखने को मिलता है, जिसमें की 6 different features मिलते हैं, और 25G में single camera देखने को मिलता है, जिसमें 4 different features मिलते हैं, अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जोकी speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो V23 Pro 5G में Mali G77 MC9 जबकी 10T 5G में Adreno 730 मिलता है चिप सेट की बात करें तो V23 Pro 5G में MediaTek Dimensity 1200 MT6.8.9 और 10T 5G में Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 मिलता है बात करें RAM की तो V23 Pro 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 8GB 12GB की RAM मिलती है जबकी 10T 5G में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 8GB 12GB 16GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम Storage भी कहते हैं वो V23 Pro 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB 256GB की Storage मिलती है जबकी 10T 5G में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB 256GB 256GB Storage मिल जाती है expandable memory दोनों फोन में नहीं है ओपरेटिंग सिस्टम दोनों फोन में Android V12 देखने को मिलती है बाटरी V23 Pro 5G में 4300MH जबकी 10T 5G में 4800MH देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं colors की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही दो colors option देखने को मिलते हैं सब information देखने के बाद बात करें प्राइस की तो V23 Pro 5G में 2 variant देखने को मिलते हैं जो की 8GB RAM 128GB Storage के साथ 37,690 रूपीज 12GB RAM 256GB Storage के साथ 43,990 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें 25G की तो उसमें 3 variant देखने को मिलते हैं जो की 8GB RAM 128GB Storage के साथ 55,990 रूपीज 12GB RAM 256GB Storage के साथ 54,990 रूपीज 16GB RAM 256GB Storage के साथ 55,990 रूपीज में मिलते हैं दोस्तों अब बात करते हैं प्रांजन कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो Vivo V23 Pro 5G में 8 फायदे और 5 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें OnePlus 10T 5G की तो उसमें 6 फायदे और एक नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में 10T 5G आगे है में कामरा में V23 Pro 5G आगे है प्रंट, सेल्फी कामरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में 10T 5G आगे है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते है पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें वीवो X60 Pro Plus है, दुसरा Samsung Galaxy Z Flip 3 है, तीसरा वीवो Y72 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Realme Nazo 35G है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना